प्रिय दर्शकों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Aapka Astro में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, वर्ष दो हज़ार बीस की विदाई होने जा रही है और नववर्ष दो हज़ार इक्कीस में हम सभी प्रवेश करने जा रहे हैं। सभी के मन में उत्सुकता रहती है कि हमारा आने वाला वर्ष कैसा बीतने वाला है। वर्ष के प्रारंभ में भी यदि हमें सारी जानकारी मिल जाए कि हमें क्या क्या सावधानियां रखनी है, किस क्षेत्र में हमको मेहनत करनी है जिसमें हमें लाभ मिलेगा, ग्रह गोचर में कौन से ग्रह हमारे फेवर में हैं और कौन से ग्रह हमारे विपरीत हैं जिनका हम उपाय कर सकते हैं, तो पूरा वर्ष लगभग अच्छा व्यतीत होगा। ऐसी ही कुछ जानकारी को लेकर के मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के वार्षिक राशिफल की हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले वर्ष में होने वाले गोचर पर थोड़ी दृष्टि डालेंगे। आप सभी को विदित है कि सूर्य देव प्रत्येक मास में अपना राशि परिवर्तन करते हैं। मंगल देव इस वर्ष मेष राशि से लेकर के वृश्चिक राशि तक आठ राशियों को पार करेंगे। वर्ष दो हज़ार बाईस में ये धनु राशि में जाएंगे। शनिदेव पूरे वर्ष मकर राशि में ही रहेंगे, जो कि इनकी स्वयं की राशि है, स्वग्रही होकर के विराजमान रहेंगे। तेईस मई को ये मकर राशि में वक्र गति में आ जाएंगे, यानी कि मकर राशि में ही ये उल्टी गति से चलना प्रारंभ कर देंगे। आगे चल करके ग्यारह अक्टूबर को ये मार्गी होंगे। देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में छह अप्रैल को प्रवेश कर जाएंगे। बीस जून को कुंभ राशि में वक्री रहेंगे। फिर मकर राशि तक जाकर के चौदह सितंबर को मकर राशि में वक्री होंगे और अठारह अक्टूबर को पुनः ये मार्गी गति से चलना प्रारंभ कर देंगे। वर्ष दो हज़ार इक्कीस कैसा रहने वाला? वर्ष दो हज़ार इक्कीस मेष राशि के जातकों के लिए बहुत ही ऐतिहासिक रहने वाला है, अद्भुत रहने वाला है। वर्ष के प्रारंभ में ही रुचक नामक राजयोग को लगा करके मेष राशि के जो स्वामी हैं, लग्नेश हैं, मंगलदेव प्रथम भाव में लग्न में ही विराजमान रहेंगे, जो बहुत ही सुंदर रुचक नामक राजयोग होता है जिसका फल आपको मिलेगा। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि राहु देव और केतु देव जिस स्थिति में चल रहे हैं उसी स्थिति में आगे भी चलेंगे। ये पूरे वर्ष में अपना गोचर नहीं करेंगे, ग्रह परिवर्तन नहीं करने वाले हैं, क्योंकि राहु देव वृष राशि में द्वितीय भाव में आपके में विराजमान रहेंगे, धन भाव में, और अष्टम में केतु देव रहेंगे, जो कि आपका अष्टम भाव मृत्यु का, मृत्यु तुल्य कष्ट का भाव है। इसमें बैठकर के केतु देव आपको बीमारियां, यहां तक कि चोट चपेट की घटनाएं, ऑपरेशन तक की संभावना ये बना सकते हैं। एक बात को लेकर के सावधान करूं कि अष्टम भाव में स्थित केतु स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बिल्कुल भी ठीक नहीं है। केतु का आपको उपाय करना चाहिए। क्योंकि रुचक नामक राजयोग लगा करके बैठे हैं तो लाभ तो आपको होगा ही, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर के परेशानी आपको आ सकती है। सर्जरी तक का भी योग आपका बन रहा है। आपके लिए जो सबसे बेहतरीन स्थिति है वो बाईस फरवरी तक, क्योंकि मंगल आपके लग्न में विराजमान रहेंगे। बाईस फरवरी को मंगल का राशि परिवर्तन अपने पहले भाव यानी लग्न से दूसरे भाव धन भाव में होगा। धन भाव में पहले से राहुदेव विराजमान है। मंगलदेव वहां पहुंच करके एक बड़ा भारी दुर्योग का निर्माण करेंगे, जिसे हम लोग कहते हैं अंगारक योग। ये अंगारक योग आने से आपको विकट आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है, खर्चों की अधिकता होगी, स्वास्थ्य की भी हानि होगी। व्यापारी यदि आप हैं तो आपके व्यापार में मंदी आपको दिखाई दे सकती है, कोई लेन देन है वहां आपका पैसा डूब सकता है। बाईस फरवरी से तेरह अप्रैल तक आपको बड़ी सावधानी से निवेश करना चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, बाईस फरवरी से तेरह अप्रैल तक आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखें। जुआ, लॉटरी, सट्टा इत्यादि में आप निवेश करते हैं शेयर मार्केट में, तो उसको करने से बचें। तेरह अप्रैल के बाद पुनः थोड़ी सी स्थिति आपकी सुधरती हुई दिखाई देती है, क्योंकि मेष राशि में सूर्य का गोचर होगा। मेष राशि में सूर्य उच्च के हो जाते हैं। सूर्य नारायण देव आपको मान सम्मान, यश, वैभव, कार्य की अधिकता, अधिक आपका कार्य होगा, संतान सुख भी देंगे। तेरह अप्रैल से तेरह मई तक का ये समय आपका रहेगा, जिसमें सूर्य नारायण देव आपके लग्न में मेष राशि में विराजमान रहेंगे उच्च के होकर के। किसी कंपटीशन की, किसी प्रतियोगी परीक्षा की यदि आप तैयारी कर रहे हैं, किसी कंपटीशन को आप देना चाहते हैं तो आप उसको क्रैक कर पाएंगे, आपके फेवर में रहने वाला है समय। दो जून से उन्नीस जुलाई तक मंगलदेव पुनः राशि परिवर्तन करके चतुर्थ भाव में अपनी नीच की राशि में पहुंच जाएंगे। आपको गलत दिशा में बल प्रयोग करने से बचना चाहिए। ये समय उन लोगों के लिए फेवर में रहने वाला है जो बल से अपना कार्य करते हैं। इस समय में आपको ओवर कॉन्फिडेंस से बचना चाहिए। फेफड़ों से संबंधित समस्या, अस्थमा यदि आपको है तो उसमें वृद्धि हो जाएगी। अस्थमा से संबंधित, श्वास से संबंधित रोग आपके उखड़ सकते हैं। छाती में, छाती से संबंधित भी समस्या आपको हो सकती है। आपके सम्मान को धूमिल कर सकता है ये मंगल का नीच हो। कहीं से धोखा आपको मिल सकता है, जनता से धोखा मिल सकता है, क्योंकि आपके अष्टमेश भी हैं।
बीस जुलाई से छह सितंबर तक मंगल सिंह राशि में पंचम भाव में होंगे। बिगड़े हुए कार्यों में सुधार होगा। क्योंकि लग्नेश त्रिकोण में विराजमान है, पंचम में तीन गुना तेजी से आपको रिजल्ट देना ये प्रारंभ करेंगे। कंपटीशन में सफलता मिलेगी, व्यापार में वृद्धि होगी। क्योंकि मंगल देव आपके लग्नेश होकर के, राशि स्वामी होकर के अपने परम मित्र सूर्य की राशि में, सिंह राशि में पंचम भाव में बैठे हुए हैं। विद्या, बुद्धि, संतान से सुख आपको मिलेगा। जो विद्यार्थी वर्ग है उनको खासा लाभ देखने के लिए मिलेगा। व्यापार, यदि आप अग्नि तत्व प्रधान कोई व्यापार यदि करते हैं, जैसे आप गोला बारूद इत्यादि जहां बनाने का कार्य होता है, या आप सेना में हैं, पुलिस विभाग में हैं, किसी उच्च पद पर आप विराजमान हैं, सरकारी सर्विस में हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित कार्य यदि आप करते हैं, आपका कार्य कंस्ट्रक्शन में है, तब आपको बहुतायत में लाभ देखने के लिए मिलेगा। छह सितंबर से बाईस अक्टूबर आपके पक्ष में नहीं रहेगा, क्योंकि शत्रु की राशि में, कन्या राशि में विराजमान रहेंगे। शत्रु आपके पुराने शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं, नए शत्रु भी आपके बन जाएंगे। बैंक से कोई रिकवरी आपको आ सकती है, किसी से आपने यदि कर्ज लेकर के रखा है तो कर्जदार भी आपको परेशान कर सकते हैं अपना पैसा वापस लेने के लिए। पुलिस विभाग की ओर से भी आपको समस्याएं देखने के लिए मिलेंगी। कोर्ट कचहरी इत्यादि यदि कोई मसला चल रहा है तो बिगड़ सकता है, उससे आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। कोई भी ऐसा कार्य, इलीगल कार्य आपको नहीं करना चाहिए जिससे आपका कोर्ट कचहरी तक बात पहुंचे। आपको अपने विवेक को, अपने क्रोध को नियंत्रण में रखना है। सारी समस्याओं से आप बाहर निकलते चले जाएंगे। आगे चल के बाईस अक्टूबर से चार दिसंबर तक मंगलदेव तुला राशि में रहेंगे, जिनकी सातवीं दृष्टि सीधी आपके लग्न पर रहेगी। शुभ समय है आपके लिए, शुभ फल मिलेंगे, सभी प्रकार के लाभ आपको मिलेंगे। हालांकि मांगलिक दोष बना करके बैठे हैं, लेकिन चौथी दृष्टि मकर पे उच्च की दृष्टि पड़ेगी। सरकारी नौकरी के लिए यदि आप प्रयासरत हैं तो इस समय में आप प्रयास कर सकते हैं। प्रमोशन यदि चाहते हैं आपको प्रमोशन मिलेगा। ट्रांसफर मनचाही जगह पे आपको मिल सकता है। केवल अपने गुस्से पे नियंत्रण रखें। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा मतभेद हो सकता है, इसलिए अपने जीवन साथी के साथ, अपने पार्टनर के साथ में सावधानी बरतें, प्रेम से व्यवहार करें। किसी भी प्रकार का क्रोध अनावश्यक या झगड़े से आपको वाद विवाद से बचना चाहिए। आगे चल करके पांच दिसंबर को मंगल देव आपके अष्टम भाव में पहुंच जाएंगे। अष्टम भाव से इनकी सप्तम जो दृष्टि रहेगी वो आपके द्वितीय भाव पर रहने वाली है। आपके भाई बंधुओं से आपको विरोध मिल सकता है, आपकी मां से विरोध हो सकता है, परिवारजनों से हो सकता है, पाइल्स की समस्या आपको हो सकती है, बी पी से संबंधित रक्त विकार आपको हो सकता है, शारीरिक मानसिक गुप्त की चिंताएं आपको परेशान कर सकती हैं। ये तो बात रही आपके राशि स्वामी या लग्नेश मंगल देव की, लेकिन वर्ष के लिए और भी आपके कुंडली के जो प्रमुख ग्रह रहने वाले हैं उनकी स्थितियों पर थोड़ी चर्चा करेंगे। शनिदेव पूरे वर्ष मकर राशि में ही विराजमान रहने वाले हैं, जो कि आपके कार्य भाव में दसम भाव में विराजमान रहेंगे। सस नामक महापुरुष योग को लगा करके विराजमान है, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। ये तो बात रही आपके लग्नेश या राशि स्वामी मंगल देव की, लेकिन और भी जो मुख्य ग्रह हैं उनकी स्थिति कैसे रहने वाली है उसके बारे में चर्चा करें। शनिदेव और देवगुरु बृहस्पति भी आपके फेवर में रहने वाले हैं। जैसा कि आपको वीडियो के प्रारंभ में मैंने जानकारी दी थी, शनिदेव पूरे वर्ष मकर राशि में ही विराजमान रहने वाले हैं, जो सस नामक महापुरुष योग को लगा करके विराजमान रहेंगे, जो आपको खासा लाभ देंगे। हालांकि तेईस मई से ग्यारह अक्टूबर तक ये वक्री अवस्था में रहेंगे, मकर राशि में ही उल्टी गति से चलना प्रारंभ कर देंगे। इस समय आपको थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। बेकार का तनाव आपका बढ़ सकता है, चिंताएं आपकी बढ़ सकती हैं। आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए इस समय के बीच में। हाँ, जब ग्यारह अक्टूबर को ये पुनः मार्गी होंगे तब इन सारी समस्याओं से आपको राहत मिलती दिखाई पड़ेगी। गुरुदेव बृहस्पति जो आपके भाग्येश भी होते हैं, छह अप्रैल को कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे। आपका व्यापार बढ़ता हुआ दिखाई देता है, आपके इनकम में भी बढ़ोतरी होगी, क्योंकि आपके आय भाव में है, तो आपके भाग्य से आपके व्यापार में आपकी आय में वृद्धि होती हुई दिखाई पड़ेगी। बीस जून को कुंभ राशि में वक्री होंगे, जो अपने फल में तीन गुना और वृद्धि ये कर देंगे। वहीं बात करें राहुदेव और केतु देव की, तो राहुदेव धन भाव पर उच्च के होकर के विराजमान है। केतु आपके अष्टम में बैठे हुए हैं, जो हेल्थ के लिए थोड़ा सा चिंता आपको दे सकते हैं, लेकिन धन के लिए अच्छे हैं। केवल आपको सावधान रहना है, जब मंगल देव और राहु की युति होगी, अंगारक योग जब उत्पन्न होगा, उस समय आपको बहुत ही सावधानी से अपने कार्यों को करना चाहिए। बात करूंगा मैं उपायों की, तो गणेश चतुर्थी का व्रत आपको इस पूरे वर्ष में रखना चाहिए। आप गणेश जी का संकट नाशक जो स्तोत्र है उसका भी पाठ प्रत्येक मंगलवार को कर सकते हैं। जौ के आटे से, गेहूं से और उड़द के आटे से शक्कर मिलाकर के रोटियां बनाइए। मंगलवार शनिवार के दिन आप कौओं को वो रोटी खिला सकते हैं, जिससे आपके मंगल देव भी प्रसन्न होंगे और शनिदेव भी आपको शांति प्रदान करेंगे।
एक उपाय और आपको बताऊं, आपको शुक्ल पक्ष के महीने में दो पक्ष होते हैं, एक होता है कृष्ण पक्ष, एक होता है शुक्ल पक्ष। अमावस्या के बाद जो प्रतिपदा आती है वहां से शुक्ल पक्ष का प्रारंभ होता है, ये पूर्णमासी तक चलता है। शुक्ल पक्ष के किसी भी मंगलवार से आप ये उपाय प्रारंभ कर सकते हैं। आपको करना कुछ नहीं है, प्रातःकाल स्नान करके अपना दैनिक क्रिया करें, अपना रोज का जो पूजा पाठ करते हैं उसे करें। उसी के साथ में आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। हनुमान चालीसा के अलावा आप बजरंग बाण का भी पाठ कर सकते हैं। किसी हनुमान जी के मंदिर में जाएं, वहां जाकर के यदि बन जाए तो हनुमान जी को आप सिंदूर का चोला भी चढ़वा सकते हैं घी के साथ में। कोई मीठा प्रसाद जैसे कि गुड़ चना इत्यादि का प्रसाद हनुमान जी को चढ़ा करके वितरण करवाएं, इससे आपको काफी लाभ मिलेगा। वर्ष दो हज़ार इक्कीस कामना करता हूं मेष राशि व मेष लग्न के जातकों के लिए असीम संभावनाओं को लेकर के आए। जिन समस्याओं का सामना हम सभी को वर्ष दो हज़ार बीस में करना पड़ा, वो सारी समस्याएं दूर होती दिखाई पड़ेंगी। और ठाकुर जी से निवेदन करूंगा कि आपका वर्ष मंगल में बीते। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आती है, आपको यदि लगता है कि जानकारी हमारे काम की है, तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे जानकारी अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। नमस्कार।